सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे Kalyan Jewellers ने अपने क्वार्टर टू के नंबर डिस्क्लोज कर दिए। तो कैसे रहे हैं क्वार्टर टू के नंबर, चलिए फटाफट से देखते हैं और इसका इफेक्ट स्टॉक के ऊपर कैसा रहेगा, क्योंकि आज तो मार्केट ऑफ है तो कल के दिन मार्केट ओपन होगा तो वहां पर इसका असर हमें पूरा का देखने को मिलेगा। और पीछे भी स्टॉक ने काफ़ी शानदार रिटर्न्स निकाल कर दिए हैं, तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं रिजल्ट कैसे आए हैं और आगे क्या कुछ इसका इफेक्ट हमें स्टॉक के ऊपर देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे अभी इसके कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट को लेकर, ठीक है। All figure in rupees million में दे रखी है, लेकिन मैं आपको एक करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊंगा। यहाँ पर आपको जो ना अभी इनकम देखने को मिल रही है, यहाँ पर क्वार्टर एंडेड हो रही है, आपको लगभग हाफ ईयर एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर टोटल इनकम की बात करें इस क्वार्टर के दौरान, वो क्या है अभी, वो है लगभग चार हज़ार चार सौ सत्ताईस करोड़ छियासठ लाख और प्रीवियस में चार हज़ार चार सौ सॉरी चार हज़ार तीन सौ सतासी करोड़ उनतालीस लाख। तो प्रीवियस क्वार्टर से इनकम में जंप है और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें तो वहां पर लगभग तीन हज़ार चार सौ इक्यासी करोड़ की इनकम थी, तो वहां से तो भी देखो दस करोड़ के करीब इनकम में जंप है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनकम में jump, year on year basis पर भी हमें इनकम में जंप देखने को मिल रहा है और वहीं हाफ ईयर में भी आप लोग देखोगे इनकम में काफ़ी अच्छा जंप रहा है। उसके बाद आप लोग देखोगे टोटल एक्सपेंस, जो टोटल खर्चे हमें देखने को मिले अभी अब की बार क्या है, चार हज़ार दो सौ उनचास करोड़ बावन लाख के प्रीवियस में चार हज़ार एक सौ अट्ठानवे करोड़ के थे। तो प्रीवियस क्वार्टर से एक्सपेंस बढ़े हैं और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें तो जहां पर तीन हज़ार तीन सौ चालीस करोड़ के आसपास एक्सपेंस थे तो वहाँ से भी एक्सपेंस बढ़े हैं। बट रिवेन्यू अब की बार एक्सपेंस से ज़्यादा है, तो इसका मतलब कंपनी ने फिर प्रॉफिट बनाया है। कितना बनाया है चलिए देखते हैं अभी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो यहाँ पर आप लोग देखो जो कंपनी ने प्रॉफिट अब की बार बनाया हुआ है एक सौ चौंतीस करोड़ सतासी लाख का, प्रीवियस में क्या था एक सौ तिरतालीस करोड़ पचपन लाख। तो प्रीवियस क्वार्टर से इसके प्रॉफिट्स टूटे हैं और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक सौ पाँच करोड़ का प्रॉफिट्स था, तो वहाँ से आप लोग देखोगे प्रॉफिट्स में जंप है। तो प्रॉफिट्स काफ़ी शानदार हुए अभी ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़े बहुत टूटे हैं क्योंकि भी देखो एक्सपेंस वगैरह हाई हुए हैं उन सबको देखते हुए। उसके बाद आप लोग देखोगे ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर, जो ईपीएस हमें देखने को मिल रहा है एक रुपये इकतीस पैसे, प्रीवियस में एक चालीस और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक रुपये तीन पैसे। तो रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे रहे हैं और इसका असर भी स्टॉक के ऊपर काफ़ी अच्छा हमें देखने को मिलेगा। जिस प्रकार स्टॉक में अभी के टाइम ज़बरदस्त तेज़ी बनी हुई है, ये तेज़ी ऐसे ही हमें बरकरार देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर अगर बात करें कुछ अनाउंसमेंट की, तो वीडियो को पॉज करके जो ये नोट्स दिए गए ना भाई, इन्हें डिटेल में पढ़ लेना, ठीक है। And thank you for watching the video.